Hello friends, good morning everyone, welcome to Educational Wing, let's fly with success. आज है 25 February 2021, जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं 25 February के सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। It is very much helpful for all competitive exams. Due to some uh, exams and unavoidable reasons, I can't upload last 10 days current affairs and we will upload the current affairs very soon. Okay, uh, बढ़ते हैं आज के सेशन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए, आज के सेशन शुरू करने से पहले आपके, आपको लिए एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि आ, हमारे इंडिया में तो आपको पता ही है कि आप पढ़ाई भी कर लो, उसके बाद आपको बिना प्रोटेस्ट से कुछ जॉब नहीं मिलेगा। तो आज सुबह 11 बजे twitter में हैशटैग modi_rojgar_do, हैशटैग modi_job_do नाम पे दो कैंपेन चलाया जाएगा। ये पैसिवली गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर होगा और जो ट्रांसपेरेंसी प्रोसेस से कैसे ट्रांसपेरेंसी लाया, लिया, लाया जाएगा, ये एसएससी, सीजीएल जो भी एग्ज़ाम्स है वो उनमें से बच्चों 200 में से 200 और 200 में से 180 नंबर लाने से भी सिलेक्शन नहीं होता है। सो इसलिए ये दो कैंपेन कैसे सभी जॉब के एग्ज़ाम प्रोसेस ट्रांसपेरेंट हो। एक जॉब पाने के लिए 3 साल 4 साल लग जाता है अगर आप नोटिफिकेशन से ज्वाइनिंग तक देखते हैं तो, तो अभी नहीं तो कभी नहीं, तो आपको ये कैंपेन में ज्वाइन करना है। ओके, सुबह 11 बजे। और ये जो हैशटैग है आप इस तरह से आप यूज करिएगा। ओके, देखिए ये हमारा प्रीवियस सेशन के क्वेश्चंस था। We have to answer it first, then we will proceed towards today's session. देखिए हमारा पहला क्वेश्चन था, which state will construct Covid warrior memorial. Covid warrior memorial कौन सी स्टेट में स्टार्ट, कंस्ट्रक्ट किया जाएगा? सिक्किम, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा और ऑप्शन डी में है महाराष्ट्र। The answer होगा यहाँ क्या? Option C is correct here, ये होगा उड़ीसा में। In order to recognize the sacrifice and services rend-, uh, rendered by the COVID warriors who lost their lives in pandemic, Odisha government decided to construct the COVID Warrior Memorial in Odisha. Odisha is in news. Capital क्या है उड़ीसा के? Bhubaneswar. Chief Minister Mister Naveen Patnaik and Professor Ganeshi Lal is the governor of Odisha. Okay, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन था, which country has successfully test fired Babar cruise missile? Babar cruise missile को कौन सी कंट्री ने अभी सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है? आंसर होगा यहाँ, the correct answer here is Pakistan. ये पाकिस्तान में द सक्सेसफुली, पाकिस्तान के आर्मी ने ये सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है। The Pakistan army conducted a successfully test firing of a short range surface to surface ballistic missile. ये भी आपको याद करना है कि ये जो बाबर मिसाइल है ये सरफेस टू सरफेस हिट करने वाली क्रूज मिसाइल है, नाम है Babar. Okay, I hope you got the answer now. बढ़ते हैं आज के सेशन के तरफ। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है आज के सेशन के, Hoshangabad city of which state renamed as Narmadapuram? Hoshangabad जो सिटी है ये कौन से स्टेट में है, इसका नाम को चेंज करके नर्मदापुरम अब रख दिया गया है। आंसर होगा उत्तर प्रदेश नहीं होगा, आंसर होगा मध्य प्रदेश। उत्तर प्रदेश में बहुत सारे नाम चेंज किए हैं, बट ये पहला स्टार्ट हुआ है अभी मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ने इसको चेंज किया है। Hoshangabad is recently renamed as Narmadapuram. Okay, Madhya Pradesh is news. Capital क्या है मध्य प्रदेश के? भोपाल। चीफ मिनिस्टर है शिवराज सिंह चौहान। आप देख सकते हैं इमेज शिवराज सिंह चौहान के, and Anandiben Patel is the governor of Madhya Pradesh. Okay, next question देखते हैं। देखिए question number two, who has inaugurated the twenty sixth edition of Hunar Haat festival? Hunar Haat festival ये ट्वेंटी सिक्स्थ एडिशन है, इसको किसने इनाग्रेट किए हैं? राजनाथ सिंह, नरेंद्र मोदी, अमित शाह और ऑप्शन डी में है अरविंद केजरीवाल। आंसर आपको बताना है। आंसर होगा देखिए option A is correct here, Rajnath Singh, defence minister of our India. Recently ये हुनर हाट फेस्टिवल को डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने इनाग्रेट किए हैं और ये ट्वेंटी सिक्स्थ एडिशन के हैं। Okay, next question, Jasmine Harrison became youngest woman to row Atlantic Ocean, she is from which country? देखिए जस्मिन हैरिसन ने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड अभी किया है, become youngest woman to row the Atlantic Ocean, she is from, आपको बताना है वो कौन से कंट्री से बिलोंग्स करते हैं। आंसर होगा वो बिलोंग्स करते हैं यूनाइटेड किंगडम यूके से। Option C is correct here. आप देख सकते हैं इमेज जस्मिन हैरिसन के। Okay, Jasmine Harrison now became the youngest woman to row the Atlantic Ocean, she is from UK, United Kingdom. Okay, next question, World Bank ink project for enhancing school education with which state? World Bank ने अभी एक प्रोजेक्ट साइन किया है, कौन से स्टेट के लिए ये स्कूल एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए ये प्रोजेक्ट साइन किया गया है? नागालैंड, मणिपुर, आसाम और ऑप्शन डी में है उड़ीसा। पर आंसर होगा यहाँ option A is correct here, ये नागालैंड के लिए है। Recently World Bank and Nagaland sign an MOU to develop in school education. Okay, World Bank is in news. World Bank के हमको हेडक्वार्टर मिलेगा वाशिंगटन डीसी में। डेविड मालपास यहाँ के प्रेसिडेंट है और 1944 में वर्ल्ड बैंक एस्टाब्लिश हुआ था। Okay, I hope you got the facts also now. Next question, second edition of Khelo India University Games 2021 started in which state? Second edition of Khelo India University Games 2021 ये कौन से स्टेट में स्टार्ट हुआ है? महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरला और ऑप्शन डी में है कर्नाटक।
The correct answer here is, answer होगा यहाँ ऑप्शन डी, ये हुआ है कर्नाटक में। आप देख सकते हैं इमेज, हमारे sports minister Kiren Rijiju and, uh, Karnataka के सीएम बी एस येदियुरप्पा है यहाँ। The second edition of the Khelo India University Games 2021 started in Karnataka. Okay, Karnataka की कैपिटल क्या है? कर्नाटक की कैपिटल है बेंगलुरु एंड चीफ मिनिस्टर है बी एस येदियुरप्पा। आप देख सकते हैं इमेज, और हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर है किरण रिजिजू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 6, Rahul Kullar passed away, he was the former chairman of which department? वो कौन से डिपार्टमेंट के चेयरमैन थे? आंसर होगा telecom regulatory authority of India, T R A I के थे। आप देख सकते हैं इमेज राहुल कुल्लर के, अ, उनका अभी निधन हो गया है और टी आर ए आई के वो चेयरमैन थे। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए, who has inaugurated the world's biggest cricket stadium? World के सबसे बिगेस्ट, सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम को किसने अभी इनाग्रेट किया है? नरेंद्र मोदी, रामनाथ कोविंद, अ, अमित शाह और ऑप्शन डी में है किरण रिजिजू। आंसर होगा the honourable, uh, president of India Ramnath Kovind. Ramnath Kovind ने अभी, अ, वर्ल्ड के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम को, अम, अभी इनाग्रेट किया है। इसका नाम पहला था मोंटेरा क्रिकेट स्टेडियम, बट, अ, इसको चेंज करके अभी नरेंद्र मोदी के नाम पे रखा गया है नरेंद्र मोदी स्टेडियम। ओके, ये है अहमदाबाद गुजरात में। ये भी आपको याद कर रखना है। This question is very much important in exam perspective view. Okay, ये है अहमदाबाद में और इसका नाम चेंज करके नरेंद्र मोदी के नाम पे रखा गया है। आप देख सकते हैं इमेज वो स्टेडियम के। Okay, now the name of the stadium is Narendra Modi stadium. Okay, next question, when Central Excise Day is observed? Central Excise Day कब मनाया जाता है? 23 फरवरी को, 24 फरवरी, 25 मार्च, ऑप्शन डी में है 27 नवंबर। आंसर होगा ये हर साल 24 फरवरी को मनाया जाता है। Central Excise Day, Central Excise Day हर साल 24 फरवरी को मनाया जाता है। Okay, next question, Who is posthumously awarded Critic Best Actor in Dada Saheb Phalke International Film Festival Award? ये दादा साहेब फाल्के है, के ई जे नहीं है। ओके, अ, किस, किस, किसे ये पोस्टमसली, अ, निधन होने के बाद क्रिटिक बेस्ट एक्टर के अवार्ड से नवाजा गया है in Dada Saheb Phalke International Film Festival Award में? आंसर होगा the very multi talented actor जिसका निधन हो गया है अभी, Sushant Singh Rajput. Sushant Singh Rajput got the posthumously awarded at the critic best actor. ये this question is also very much important. Okay, next question, देखिए क्वेश्चन नंबर टेन आज के सेशन के लास्ट लास्ट क्वेश्चन है ये। Which bank has won World H R T Congress award? World H R T Congress award किसे मिला है, कौन से बैंक को? आंसर होगा ये मिला है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया को। So option B is correct here. Okay, I hope you got the answer now. Okay, जैसे कि आपको पता है हर सेशन के बाद हमारा हम क्वेश्चन ऑफ द डे दे रहे हैं and you have to give the answer in our comment section and we will discuss this answer in our upcoming session. देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, where India's first dolphin research centre will be established? India के पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ एस्टैब्लिश किया जाएगा? ऑप्शन सॉरी क्वेश्चन नंबर टू पे है, Mario Draghi became new prime minister of which country? ये जो आपको कंट्री बताना है, कंट्री के कैपिटल करेंसी भी आपको बताना है। ओके, ये मैरियो ड्रैगी कौन से कंट्री के पहला प्राइम मिनिस्टर बने हैं, सॉरी कौन सी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर बने हैं अभी। Okay, please try to answer in the comment section, thereby regular practice is done by you. और आज सुबह ग्यारह बजे आपको वो ट्विटर कैंपेन में ज्वाइन करना है, बिकॉज जो भी सारे एजुकेशनल चैनल है, जो भी बड़े बड़े चैनल है, सारे इस कैंपेन को सपोर्ट कर रहे हैं और ये स्टूडेंट के लिए ही है और आप लोगों को के लिए ही है, बिकॉज गवर्नमेंट को ट्रांसपेरेंसी लाना चाहिए इस प्रोसेस में। So you have to join this campaign today eleven A M. Thank you for watching this session. Please like, subscribe and share as much as you can. Thereby many students got help. Those who first visit Educational Wing must subscribe the channel for the upcoming updates. Thank you. Have a great day.